हेलो, नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ हैं, मस्त हैं और निरंतर रूप से अपनी तैयारी कर रहे हो। जैसा कि आपको थंबनेल में दिख रहा है कि नई भर्ती आ गई है जो सीईटी से बाहर है, तो मैं आपको बताने वाला हूं कि कौन सी भर्ती आई है, कौन-कौन उसमें अप्लाई कर सकता है, क्या एज लिमिट रहने वाली है, कब से कब फॉर्म अप्लाई होंगे, कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है, कितना वेतन रहने वाला है, क्या उसमें शैक्षणिक योग्यताएं हैं, इन सारे बिंदुओं पे अपन बात करेंगे। और कौन-कौन उसको अप्लाई कर सकता है, क्या सीईटी है या सीईटी से बाहर है, इन सारी बार के बारे में अपन चर्चा करेंगे। तो लास्ट तक वीडियो को जरूर देखें। आ जाओ, चलो बात करते हैं। राजस्थान की नई भर्ती 2024 नोटिफिकेशन जारी, सीईटी से बाहर, संपूर्ण जानकारी एक ही वीडियो में। आवेदन की तिथि मैं बात करूं तो आज की डेट में नोटिफिकेशन जारी हुआ है कि computer अनुदेशक की जो भर्ती है वो आ गई है और उसके जो ऑनलाइन आवेदन होंगे वो सात मार्च से सात मार्च से पाँच अप्रैल तक होंगे। कब होंगे? सात मार्च से पाँच अप्रैल तक अ, अप्लाई होंगे। कैसे करने? एसएसओ आईडी पे जाना है। एसएसओ आईडी पे वही वाला ओटीआर जिसने कर रखा है उनके लिए निःशुल्क रहेगा। एसएसओ आईडी पे जाके आपको फॉर्म अप्लाई करना है। कब कर सकते हो? सात मार्च से। और कब तक कर सकते हो? पाँच अप्रैल तक। कौन-कौन विद्यार्थी इसमें अप्लाई कर सकता है यह हमें देखना है। क्या इसमें वेतन रहने वाला है, क्या इसका सिलेबस है, कैसे हम अप्लाई करेंगे, सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। ऑप्शन चार रहेंगे, पांच रहेंगे, सभी ऑप्शंस में से एक ऑप्शन भरना जरूरी है या नहीं है, सभी बिंदुओं पे अपन बात करेंगे। देखो, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर और इसके जो चेयरमैन हैं alokraj जी, उन्होंने पहले ही बता दिया था कि computer अनुदेशक की भर्ती आने वाली है और उसी के, अ, बेस पे उसने आज जो है नोटिफिकेशन जारी हो गया है। कब है भर्ती ये देखें, आज का दिनांक का, अ, जारी नोटिस है, क्या है? पाँच तीन दो हज़ार चौबीस। किस किस में आए हैं? कनिष्ठ अनुदेशक कंप्यूटर प्रयोगशाला है ना, इसके नॉन टीएसपी में तो कितने हैं एक सौ चौंसठ और टीएसपी में कितने हैं अड़तीस, टोटल कितने हैं दो सौ दो। ऐसे कनिष्ठ अनुदेशक रोजगार योग्यता कौशल, इसमें कितने हैं एक सौ अट्ठावन। कनिष्ठ अनुदेशक अभियांत्रिक, इसमें कितने हैं सौ। कनिष्ठ अनुदे-, अनुदेशक कार्यशाला गणना और विज्ञान में कितने हैं दो सौ उन्नीस और टोटल कितने हैं छह सौ उनासी। कितने हैं छह सौ उनासी। ठीक है, कैसे ऑनलाइन करोगे मैंने बता दिया, एसएसओ आईडी पे जाना है और ओटीआर से अपन लो-, इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट देखें कौन-कौन अप्लाई कर सकता है वो देखें।
दे रखा है ओटीआर से जाके करना है ना, एसएसओ आईडी पे लॉगिन करके करना है। आगे अपन बात करते हैं नेक्स्ट, वेतन। वेतन एल टेन, कौन से लेवल? एल टेन का रहने वाला है। अच्छा खासा वेतन इसके लिए रहने वाला है। पात्रता, शैक्षणिक योग्यता, इसमें लिखा हुआ है सेकेंडरी शिक्षा के किसी भी केंद्रीय और राज्य बोर्ड से, अर्थात आपने टेंथ और ट्वेल्थ की हो, क्या हो, टेंथ और ट्वेल्थ की हो किसी भी बोर्ड से, चाहे वो आरबीएससी बोर्ड हो चाहे वो सीबीएसई हो, चाहे तो क्या हो आरबीएससी, क्या हो आरबीएससी, और चाहे क्या हो सीबीएसई। लेकिन इसके साथ साथ हमें और दे रखा है, ये तो कैम में दे रखा है और खे में भी दे रखा है, तकनीकी में भी दे रखा है। किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय बोर्ड से व्यवसाय में स्नातक, कंप्यूटर विज्ञान, अभियांत्रिक प्रौद्योगिकी में स्नातक और कंप्यूटर एप्लीकेशन में स्नातकोत्तर, कंप्यूटर एप्लीकेशन में स्नातक। जैसे मैं बात करूं बीसीए है ना, एमसीए और बीटेक में, बीटेक कर रखी हो जिसने computerscience से, ठीक है, ये वाले अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से कंप्यूटर विज्ञान, अभियांत्रिकी, प्रौद्योगिकी है ना, डिप्लोमा, डिप्लोमा भी है किसी के पास तो वो भी हो जाएगा। और दे रखा है या कंप्यूटर ऑपरेटर है ना, प्रोग्रामिंग सहायक, ट्रेड सहायता प्रणाली में राष्ट्रीय ट्रेड प्रमाण पत्र है ना, राष्ट्रीय ट्रेड प्रमाण पत्र वो भी इसके लिए अप्लाई कर सकता है। अनुभव भी दे रखा है, क्या दे रखा है, अनुभव, अर्थात आपके पास एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। देखो किसी भी तकनीकी पद को, पद पर किसी भी उद्योग में, किसी भी सरकारी विभाग में, किसी भी अध्यापन, अध्यापन के लिए मान्यता प्राप्त संस्थान से हमें क्या होना चाहिए, अनुभव होना चाहिए। क्या, क्या होना चाहिए, अनुभव, या तो एक वर्ष का है ना, किसके लिए, व्यवसाय में, स्नातक में, कंप्यूटर विज्ञान में, अभियांत्रिकी में, प्रौद्योगिकी में, किस, किसमें चाहिए, एक वर्ष का। किसना, एक वर्ष का। यहाँ कितने वर्ष का चाहिए, दो वर्ष का। कितने वर्ष का, दो वर्ष का, है ना। नेक्स्ट बात करें, दूसरी जो पोस्ट है कनिष्ठ अनुदेशक रोजगार योग्यता कौशल। जैसे मैं बात करूं एमबीए, कौन सा एमबीए, बीबीए वाले, ये भी इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। एक तो कौन से एमबीए वाले, एक कौन बीबीए वाले, है ना। अनुभव भी चाहिए इसमें, क्या चाहिए, अनुभव भी अपन को चाहिए। तीसरी जो पोस्ट है कनिष्ठ अनुदेशक अभियांत्रिक ड्राइंग पद कोड नंबर तीन, इसमें दे रखा है देखो किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड की पुरानी स्क्रीन वैकल्पिक विषयों में जैसे भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान और गणित, अर्थात जिसके पास पीसीएम रहा हो, क्या रहा हो, पीसीएम, ट्वेल्थ में क्या रहा हो, पीसीएम रहा हो, वो इस पद के लिए भर सकता है, क्योंकि लिख रखा है भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र और गणित, अर्थात फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ। पीसीएम जिसके पास रहा हो वो इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकता है। तकनीकी के लिए बात करें, है ना, ये सारी है, अनिवार्य भी है इसमें, है ना, ये पूरा नोटिफिकेशन में दिया गया है। नेक्स्ट बात करें कनिष्ठ अनुदेशक कार्यशाला गणना और विज्ञान, अर्थात जो चौथी पोस्ट है उसके लिए किसी भी मान्यता बोर्ड से अपन को क्या चाहिए, भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र, अर्थात वही पीसीएम, या क्या होना चाहिए, किसी भी मान्य मान्यता प्राप्त बोर्ड से टेन प्लस टू अधीनस्थ सेकेंडरी या समतुल्य परीक्षा हो ना, तकनीकी में फिर अपने पास ये वाली चीजें होना चाहिए, या डिप्लोमा हो या मान्यता प्राप्त हो। अनुभव भी चाहिए, क्या चाहिए, अनुभव, एक्सपीरियंस भी हमें चाहिए। चलो नेक्स्ट बात करते हैं। आयु, एज लिमिट दे रखी है, एज लिमिट आपको दे रखी है 21 वर्ष से 40 वर्ष, अर्थात एज की जो लिमिट है वो कि, कितनी है, 21 से 40, कितनी है, 21 से 40। छूट भी दी गई है, वो आप देख लेना, पूरा दिया गया है। ये दे ही दिया गया है कि सात तीन से पाँच, ये मैंने बता ही दिया था कि 7 मार्च से और कब तक रहने वाला है, 5 अप्रैल तक, ठीक है। नेक्स्ट, ये इसमें दे रखा है कि अंक तो कितने आएंगे, 40, और ये कंप्यूटर का कितने का, 80 का। अधिकतम अंक कितने, 120, और समय कितना रहेगा, 2 घंटे। इसमें राजस्थान का इतिहास, कला और संस्कृति, परंपरागत विरासत, राजस्थान का भूगोल, राजस्थान की राजनीतिक और प्रशासनिक व्यवस्था, और जो बी पार्ट रहेगा वो कंप्यूटर से रिलेटेड रहेगा। नेगेटिव मार्किंग रहेगी 1/3, कितना, 1/3। और दिया गया है कि 40% अंक प्राप्त करना जरूरी है टोटल का। पाठ्य यानी सिलेबस भी हमें दिया गया है और सिलेबस को हम देख लेंगे। ये सारा सिलेबस दिया गया है, राजस्थान के भूगोल का भी, राजस्थान के राजनीतिक और प्रशासनिक व्यवस्था का भी, और कंप्यूटर लैब का, IT का भी हमें दे रखा है। और दे रखा है, स्पष्ट रूप से दिया गया है कि प्रत्येक प्रश्न के 5 विकल्प होंगे, ए बी सी डी, उनमें से अभ्यर्थी को केवल एक विकल्प को नीले बॉल पेन से गहरा करना है। प्रत्येक प्रश्न के लिए विकल्प के लिए एक ही विकल्प भरना आवश्यक है। और यदि किसी कंडीशन में आपको किसी का आंसर नहीं आता है तो स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है कि हमें पांचवा विकल्प ई गोला भरना आवश्यक है और उसके लिए हमें 10 मिनट का टाइम एक्स्ट्रा भी दिया जाएगा। ठीक है, तो मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको समझ में आई होगी और निश्चित रूप से ये वीडियो आपके लिए लाभदायक रहने वाली है। धन्यवाद।